दोस्तों आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं पोर्टल एफ एल टेक यूट्यूब चैनल में। इस वीडियोस में बात करने वाले हैं इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के टीम के बारे में कि आप किसी भी फैंटेसी एप्लीकेशन को यूज़ करते हो बट टीम क्या होनी चाहिए, और अगर आपका प्रेडिक्शन सही होता है तभी आप टीम को अच्छा क्रिएट कर पाएंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन जो कि अच्छे तरीके से चूज़ कर पाएंगे और प्लेयर को बढ़िया बढ़िया पिक कर पाएंगे। इंडिया वर्सेस पाकिस्तान देख सकते हैं यहाँ पे मेगा कॉन्टेस्ट रहेगा 25 करोड़ का, तो यहाँ पे बड़ा मेगा कॉन्टेस्ट है, तो समझ लीजिए बड़ी जीत भी बड़ा प्रॉफिट भी होने वाला है हम लोगों का, ठीक है। यानी कि अब मैच तो काफ़ी रोमांचक होगा, तो भाई यहाँ पे रोमांचक जीत हम लोग की भी हो जाए, विनिंग हो जाए, अच्छा खासा पैसा कमा लें तो क्या ही बढ़िया रहेगा। तो चलिए यहाँ पे ज़्यादा टाइम ना लेते हुए अ, सारा कुछ पहले डिटेल्स में जानते हैं, उसके बाद यहाँ पे टीम को कैसे रखना है तो वो सारा कुछ जानते हैं। गाइस सभी लोगों को पता है 24 अक्टूबर को जो कि ये मैच होने वाला है 7:30 बजे इंडियन टाइम के हिसाब से। तो फिलहाल बहुत तगड़ा मैच होने वाला है, बट थोड़ा इंडिया टीम की तरफ से बात कर लें तो यहाँ पे महेंद्र सिंह धोनी भी मेंटोर की तरफ से यानी कि आ रहे हैं और फिलहाल मैच को नहीं खेलेंगे, ठीक है। बट यहाँ पे थोड़ा सा टिप्स और ट्रिक जो कि देंगे विराट कोहली को, जिससे कि मैच इंडिया जीत जाए, ठीक है। और यहाँ पे और एक चीज़ मैं जो कि न्यूज़ बता रहा हूँ आपको थोड़ा सा, ईशान किशन अगर खेलते हैं तो भाई यहाँ पे आपको सूर्य कुमार यादव देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे जैसे कि सभी लोगों को पता है जैसे ईशान किशन और सूर्य कुमार यादव दोनों खेल रहे थे तो रोहित शर्मा फिलहाल नहीं खेले थे पहला मैच, तो आप समझ सकते हैं ईशान किशन अगर खेलते हैं और ज़्यादातर चांसेस भाई यही है इंडिया जो कि टीम के कप्तान विराट कोहली को यही जो कि चूज़ भी करना चाहिए। ईशान किशन का बढ़िया परफॉर्म भी चला है, बट सूर्य कुमार यादव जो कि कुछ खास परफॉर्म में नज़र नहीं आ रहा है। रिसेंटली कुछ खास किया था बट उस उतना खास भी नहीं किया था, तो इन दोनों में कुछ चेंजमेंट हो सकता है। सूर्य कुमार यादव फिलहाल अभी खेल रहे हैं, अगर हटते हैं तो ईशान किशन आने का मौका रहेगा, ध्यान रखें आप। और यहाँ पे महेंद्र सिंह धोनी मेंटोर के जो कि बन करके रहेंगे टीम इंडिया के। तो फिलहाल यहाँ पे काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा मैच, और जहाँ तक लग रहा है भाई 90% इंडिया ही मैच को विन करेगा। और आपको क्या लगता है तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। तो फिलहाल यहाँ पे थोड़ा सा पाकिस्तान की न्यूज़ के बारे में बात करते हैं, जिससे कि हमें टीम को बनाने में काफ़ी आसानी हो भाई, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं जैसे कि सही, शाहीन अफरीदी मिल जाते हैं, ठीक है गाइस, क्योंकि शाहीन अफरीदी और यहाँ पे आपको मिलते हैं भाई एक और जो कि बॉलर पाकिस्तान की तरफ से, जो कि काफ़ी ज़्यादा मुश्किल पैदा कर सकते हैं इंडिया टीम के लिए, शाहीन अफरीदी और यहाँ पे हो जाते हैं रऊफ़, ठीक है, रऊफ़ और शाहीन अफरीदी। शाहीन अफरीदी तो एक हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट ही बॉलर हैं। इंपॉर्टेंट का मतलब क्या है कि बहुत भाई समझदारी से बॉलिंग कराते हैं और इंडिया टीम के लिए खतरा हो सकता है, तो भाई शाहीन अफरीदी ध्यान रखें आप। तो चलिए यहाँ पे थोड़ा सा आप बात करते हैं टीम को कैसे पिक करेंगे, प्लेयर को और कैसे बनाएंगे। ऋषभ पंत का आपने परफॉर्म देखा था, तो काफ़ी बढ़िया था, एक मैच को ऋषभ पंत ने ही जिताया था रिसेंटली भी काफ़ी बढ़िया। तो भाई यहाँ पे ऋषभ पंत और यहाँ पे मोहम्मद रिजवान, ठीक है। तो थोड़ा सा बात करें अगर इनके बैटिंग ऑर्डर की, तो यहाँ पे ऋषभ पंत जो की, ठीक है, ऋषभ पंत थोड़ा सा लेट आएंगे बैटिंग में, जैसे कि के एल राहुल और फिलहाल रोहित शर्मा ओपनर उतरेंगे और उसके बाद यहाँ पे विराट कोहली आ सकते हैं। और विराट कोहली के बाद यहाँ पे आएंगे जैसे कि सूर्य कुमार यादव आ सकते हैं या तो यहाँ पे ऋषभ पंत आ सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखें यहाँ पे, यहाँ पे फिलहाल यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंस जो कि इन तीनों प्लेयर के बीच में देखने को मिलेगी इंडिया टीम की तरफ से, के एल राहुल, विराट कोहली और रोहित शर्मा, ये दोनों तो ओपनर आएंगे। और फिलहाल तीसरे नंबर पर विराट कोहली आ सकते हैं, अगर ईशान किशन खेलते हैं तो ईशान किशन को भेज सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सूर्य कुमार यादव आएंगे और फिर ऋषभ पंत आ जाएंगे और फिर उसके बाद हार्दिक पांड्या आ जाएंगे, जो कि इनका बैटिंग ऑर्डर कुछ रहेगा। उसके बाद फिर बॉलर्स रहेंगे, ठीक है, रविंद्र जडेजा रहेंगे हार्दिक पांड्या के बाद, उसके बाद फिर बॉलर्स। तो फिलहाल यहाँ पे देखेंगे जैसे मैंने आपको बताया कि जो कि चौथे पाँचवें नंबर पर या चौथे नंबर पर ऋषभ पंत का परफॉर्म रहेगा, यानी कि बैटिंग ऑर्डर रहेगा। और यहाँ पे अगर बात करें मोहम्मद रिजवान की, तो पाकिस्तान की तरफ से ये ओपनर उतरेंगे, ठीक है, बाबर आजम के साथ ये ओपनर उतरते हैं। और फिलहाल देखते हैं यहाँ पे क्या चेंजमेंट होता है, बट ओपनर जरूर उतरते हैं। और उसी के बाद अगर बात करें यहाँ पे तीसरे नंबर की, यानी कि वन डाउन ओपनर के बाद बैटिंग करने वाले पाकिस्तान में, तो फिलहाल यहाँ पे फ़खर ज़मान आ सकते हैं या शोएब मलिक, ठीक है। तीसरे नंबर पर इन दोनों में से कोई एक आ सकता है, या तो फिर यहाँ पे चौथे नंबर पर फिर इन्हीं में से आएगा, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पे फिर और जो कि काफ़ी बढ़िया परफॉर्म यहाँ पे दिखाया था भाई एक बंदे ने यहाँ पे एच अली ने, जो कि आप सभी लोगों को पता होगा, रिसेंटली मैंने आपको बताया भी था। फिलहाल यहाँ पे एच अली जो कि मिल जाते हैं और ए अली, ठीक है, आसिफ अली और एच अली। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ आसिफ अली ने रिसेंटली काफ़ी बढ़िया रन मारे थे, यानी कि आधे गेंद में आधे से ज़्यादा डबल रन मारे थे। तो फिलहाल एक हिसाब से मैं आपको बताना भी चाहता हूँ, जैसे कि इंडिया टीम खेल रही, सामने पाकिस्तान है, तो इंडिया टीम के आपके बॉलर्स को पता है। और फिलहाल इंडिया टीम्स को अगर डर है किसी से तो बुमराह है और रोहित शर्मा फिलहाल। तो मैं आपको बता दूं, और जिससे कि आपकी टीम में काफ़ी इंपॉर्टेंस रहे और आप समझ भी जाएं कि कैसे और किस प्रकार से प्रेडिक्शन के हिसाब से टीम को बनानी चाहिए। तो फिलहाल यहाँ पे बुमराह जैसे कि विकेट लेते हैं जो कि ओपनर होते हैं यहाँ पे फिलहाल पाकिस्तान की तरफ, तो यहाँ पे जो कि आसिफ अली को एक बार फिर से बैटिंग मिल सकती है और काफ़ी समझदार और काफ़ी हिटर बंदा है भाई, ठीक है, रन तो मार ही देगा एक हिसाब से, और अगर अपनी टीम में पिक करते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंस हो सकता है, ये ध्यान रखिए। और उसके बाद यहाँ पे फिर फ़खर ज़मान चौथे नंबर पर या तो या तीसरे नंबर पर शोएब मलिक आ सकते हैं, और पाँचवें पर यहाँ पे एच अली आ जाते हैं, ए अली, आसिफ अली, और उसके बाद हफीज़ वगैरह, फिर इमाद वसीम, जैसे कि आप सभी लोगों को यहाँ पे देखने को मिले, ठीक है। और फिलहाल यहाँ पे शादाब खान की बात करें, यहाँ पे शादाब खान जो कि ऑलराउंडर के श्रेणी में मिलते हैं, बट यहाँ पे शादाब खान का भी परफॉर्म काफ़ी बढ़िया और बॉलर्स काफ़ी तगड़ा है। रिसेंटली जो कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ यहाँ पे मैच खेला था शादाब खान ने, तो जो कि दो विकेट निकाली थी, और यहाँ पे शाहीन अफरीदी ने भी दो विकेट निकाली थी। तो ये दोनों को ध्यान रखने वाली बात रहेगी अपनी टीम में। तो फिलहाल चलिए यहाँ पे टीम कैसे के क्रिएट कर सकते हैं, बैटिंग ऑर्डर आपने देख लिया। और बॉलर्स की अगर बात करें तो बुमराह जो कि इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आज के मैच में, और मोहम्मद शमी जो कि फिलहाल रहेंगे। और मैं आपको बता दूँ अश्विन ने जैसे रिसेंटली विकेट निकाली थी, तो यहाँ पे कुछ उम्मीद करी नहीं जा सकती, ठीक है, जो कि अगर पाकिस्तान को खतरा है तो मोहम्मद शमी और बुमराह से, ठीक है, बैट्समैन को अगर खतरा है तो यही दोनों बॉलर जो कुछ खास करने वाले हैं, जो कि आपको ध्यान ज़रूर देना है इन दोनों के ऊपर। तो चलिए पिक करने की अगर बात करें तो यहाँ पे अगर ओपनर आप मोहम्मद रिजवान को पिक करते हैं जो कि पाकिस्तान से, ऋषभ पंत यहाँ पे पाँचवें छठवें नंबर पर आते हैं, तो फिलहाल आपके अगर प्रेडिक्शन की बात करें तो दोनों में से एक ही को पिक करने हैं। तो मेरे हिसाब से Rishabh Pant is the best. फिलहाल मोहम्मद रिजवान जी से ओपनर होतेंगे तो भाई इंडिया टीम के बॉलर्स पहले ही एक विकेट तो गिराने वाले हैं, जो कि 10 से 15 रन के बीच में, ध्यान रखें आप। तो मेरा प्रेडिक्शन जहाँ तक है तो फिलहाल ऋषभ पंत इज़ बेस्ट, तो हम यहाँ पे ऋषभ पंत को ले लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे रोहित शर्मा, कोहली और के एल राहुल, तो इन तीनों में आपको एक को पिक कर सकना। अगर बात करें यहाँ पे जो कि वनडे वर्ल्ड कप की फ़िलहाल जो कि खेला था पाकिस्तान के खिलाफ इंडिया, तो इंडिया ने काफ़ी बढ़िया रन मारे थे, 300 प्लस मारे थे और पाकिस्तान जो कि 200 कुछ प्लस में ही आउट हो गया था, ऑल आउट हो गया। इंडिया ने मैच को जीत लिया था। तो फिलहाल वहाँ पर रोहित शर्मा का काफ़ी बढ़िया परफॉर्म था, के एल राहुल भी काफ़ी बढ़िया और विराट कोहली भी काफ़ी बढ़िया खेले था, ठीक है। और यहाँ पर बाबर आजम कुछ खास कर नहीं पाया था, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है वर्ल्ड कप में फिलहाल बात करें 2019 वाला, तो कुछ खास कर नहीं पाया था बाजार बाबर आजम। तो इन दोनों में तीनों में आप पिक करना चाहें तो तीनों को भी पिक कर सकते हैं, जो कि कुछ इंपॉर्टेंस रहेंगे। और बाबर आजम को रख लीजिए, मेरे हिसाब से मैं आपको जब बता रहा हूँ सूर्य कुमार यादव को आप मत रखिए। अगर सूर्य कुमार यादव खेलते हैं, नहीं खेलते तो ईशान किशन को पिक करने के लिए हम सोचेंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे हम सूर्य कुमार यादव को इसलिए नहीं रखेंगे क्योंकि यहाँ पे ऋषभ पंत हमारे पास मौजूद रहेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम ऑलराउंडर या तो रविंद्र जडेजा को लेंगे या तो हार्दिक पांड्या को ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन रहेंगे, यहाँ पे आसिफ अली को ले लेते हैं और फ़खर ज़मान। तो पहले ये टीम कुछ हमारी इंपॉर्टेंस रहेगी जो कि बैट्समैन को हम इंपॉर्टेंस देने वाले हैं। और उसके बाद ऑलराउंडर में आते हैं तो आप यहाँ पे ऑलराउंडर जो कि एक ही को पिक कर सकते हैं। बात करें ऑलराउंडर की तो ऑलराउंडर यहाँ पे आपको मिल जाते हैं इमाद वसीम, शादाब खान और मोहम्मद हफीज़, रविंद्र जडेजा, ठीक है। अगर पिक करने की बात करें यहाँ पे जो कि देखेंगे आप हमारे पास 4 से 5 बैट्समैन फिलहाल जो कि इंडिया टीम से रहेंगे। और फिलहाल यहाँ पे हम अपनी टीम क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ रन रेट स्कोर से हमें कोई मतलब नहीं होगा, हमें अपने प्लेयर को ज़्यादा इंक्रीज़ कराना है रन रन रेट में, विकेट में फिलहाल, जिससे कि हमारी टीम भी इंक्रीज़ हो सके, रैंक कर सके। तो फिलहाल अब बात करें जो कि हमारे पिक करने वाले प्लेयर कौन कौन से होंगे, जैसे रविंद्र जडेजा आपको मिल जाते हैं, शादाब खान, इमाद वसीम और मोहम्मद हफीज़। रविंद्र जडेजा तो मैं आपको बता दूँ रिसेंटली एक ही विकेट निकाल पाए थे और रविंद्र जडेजा एक हिसाब से काफ़ी समझदार प्लेयर भी हैं, आप सभी लोगों को पता भी है। और जैसे कि शादाब खान या रविंद्र जडेजा में दोनों को आप दोनों में से एक को पिक कर ले और बाकी जो कि हम यहाँ पे मौका दे सकते हैं दूसरे टीम में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हम 5 टीम बनाने वाले हैं और बहुत जल्द आपको 5 टीम वाला जो कि वीडियोस मिल जाएगा। और यहाँ पे मैंने कुछ की पॉइंट्स और न्यूज़ वगैरह जो कि देने की कोशिश की इस वीडियोस में, बट यहाँ पे एक टीम का जो कि हिंट दे सकता हूँ जिससे कि आप बना सकते हैं। तो इन दोनों में आप एक को पिक कर लीजिए। तो हमारे हिसाब से Ravindra Jadeja is the best, क्योंकि ऑलराउंडर काफ़ी बढ़िया, बॉलिंग ज़रूर कराएगा 4 बार और उसके बाद बैटिंग का मौका भी मिल सकता है इंडिया टीम की तरफ से। नहीं तो यहाँ पे आप जो कि मोहम्मद हफीज़ को भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो यहाँ इमाद वसीम को भी। तो चलिए यहाँ पे बात करें तो बॉलर्स में अगर, तो बॉलर्स जैसे हमने बताया शाहीन अफरीदी पाकिस्तान से काफ़ी बढ़िया जो कि बॉलर्स हैं फिलहाल, जो कि यही जो कि एक वैसा बॉलर है, और शादाब खान ऑलराउंडर, तो फिलहाल यही जो कि मुश्किल पैदा कर सकते हैं इंडिया टीम के लिए, अगर कुछ विकेट निकालते हैं तो इन्हीं के हाथ लगने वाली है।
तो यहाँ पे रख लीजिए। और जो कि यहाँ पे नीचे आइए थोड़ा सा, और यहाँ पे नीचे राहुल चहर, वरुण चक्रवर्ती, ठीक है, इन दोनों में से आपको एक को पिक करना है। जैसे कि आपको पता है वरुण चक्रवर्ती रिसेंटली नहीं खेले थे और राहुल चहर ने खेला था और एक विकेट भी निकाली थी, तो आप रख सकते हैं, तो रऊफ मिल रहा है, रऊफ को रख सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर रऊफ को रख लीजिए, मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया रहेंगे। और मोहम्मद शमी को फिलहाल तो काफ़ी बढ़िया टीम, यानी कि रऊफ भी काफ़ी बढ़िया बॉलर्स हैं। या तो आप यहाँ पे जैसे कि रविंद्र जडेजा करके तो शादाब खान को भी पिक कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट यहाँ पे हमने ये बैटिंग टीम बनाई है। फिलहाल कभी कभी होता है कि बैट्समैन ने सारा कुछ खेल बना दिया होता है, तो बैट्समैन को ही हम यहाँ पे पिक करेंगे। और जो कि चार टीम और होंगी तो वो क्या होंगी तो वो देखेंगे गाइस। अब बात आती है कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है टीम में, ये कैप्टन सही होना और वाइस कैप्टन जो कि जेन्युइन होना। जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूँ तो यहाँ पे फिलहाल देख सकते हैं के एल राहुल को तैंतीस परसेंट लोगों ने बनाया है और बाबर आजम को उन्नीस परसेंट लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया है, रोहित शर्मा को पंद्रह परसेंट लोगों ने कैप्टन बनाया है और वाइस कैप्टन जो कि दस परसेंट लोगों ने बनाया है। और यहीं विराट कोहली को कुछ ज़्यादा खास परफॉर्म नहीं है। तो फिलहाल मेरे हिसाब से जो टीम होनी चाहिए, तो भाई यहाँ पे देखिए मैं आपको क्लियर जो कि करना चाहता हूँ, जहाँ तक मेरा प्रेडिक्शन रहेगा, विराट कोहली काफ़ी बढ़िया रन मारने वाला है, ठीक है। विराट कोहली काफ़ी बढ़िया, वहीं के के एल राहुल से ज़्यादा उम्मीद करी नहीं जा सकती आज के मैच में। और रोहित शर्मा और विराट कोहली जो कि इंडिया टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस अदा करने वाले हैं, क्योंकि भाई सामने जो कि इनका जो कि पुराना कप्तान भाई मौजूद रहेगा, मेंटोर जो कि धोनी सिंह बन करके रहेंगे, तो भाई आप समझ सकते हैं महेंद्र सिंह धोनी जो कि रहेंगे, तो इन दोनों को यहाँ पे थोड़ा सा हेल्प मिलेगी और विराट कोहली को भी हेल्प मिलेगी बैटिंग करने में और फिलहाल बैट्समैन को उतारने में, और किस प्रकार से खेलना है, किस प्रकार से रणनीति बनाना है, तो ये विराट कोहली को जो कि महेंद्र सिंह धोनी सिखाएंगे। तो आप समझ सकते हैं बल्ला पकड़ के तो भले ही ने रन बनाए महेंद्र सिंह धोनी, बट यहाँ पे समझ सकते हैं कि इन दोनों को जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रोडिक्शन मिलेगा महेंद्र सिंह धोनी की तरफ से, जो कि मेंटोर रहेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे समझ सकते हैं कि दोनों भाई काफ़ी बढ़िया उनके साथ काफ़ी दिन तक मैच खेले, तो इन दोनों कुछ ना कुछ खास करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम रिस्क ले सकते हैं विराट कोहली के ऊपर बस, ठीक है, या वाइस कैप्टन बना सकते हैं और रोहित शर्मा को हम कैप्टन बनाएंगे, ध्यान रखिए आप। और जो कि दूसरी टीम रहेगी तो यहाँ पे हम और भी मौका देंगे, जैसे कि शादाब खान को भी हम मौका देने वाले हैं ऑलराउंडर पाकिस्तान की तरफ से, यानी कि अपनी टीम को हम देखना है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे जो कि टीम हमारी रहेगी तो यहाँ पे हम विराट कोहली को ज़रूर मौका देंगे, या तो हम कैप्टन ही बना सकते हैं विराट कोहली को, और यहाँ पे शाहीन अफरीदी को वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ये ज़रूर करेंगे हम, जो कि इस प्रकार से, ठीक है। टीम जो कि हमारी फाइनल इस प्रकार से तैयार होकर के तैयार होगी। तो फिलहाल ये वाली टीम जो कि आप सोच रहे हैं भाई क्या ही यार ख़राब टीम बनाई आपने, या तो किस प्रकार से आपने प्रेडिक्शन दिया, तो मैं आपको बता दूं, ठीक है। ये जो फेमस है के एल राहुल, बाबर आजम और फिलहाल यहाँ पर रोहित शर्मा, जो कि इनको ऑलरेडी सभी ने बनाया रखा होगा, और हम भी एक टीम में ऐसा नहीं है कि बनाएंगे बनाएंगे एक टीम में, बट कुछ टीम तो ऐसी होनी चाहिए जिसका कॉम्बिनेशन कंपटीशन थोड़ा लो हो, स्लो हो, जिससे कि हमारी टीम काफ़ी बढ़िया रैंक है और विराट कोहली रन मारने वाला, ये ध्यान रखिए आप। और शाहीन अफरीदी तो यहाँ पे विकेट ज़रूर निकालेगा, ये तो हंड्रेड टेन परसेंट बिल्कुल सही है, आप ट्रस्ट भी कर सकते हैं। तो फिलहाल यही टीम होनी चाहिए हमारी, और अगर आपको सही लगता है तो आप बना सकते हैं, नहीं तो बताइए यार एक कमेंट्स कि कौन मैच जीतेगा, आपको क्या लगता है कौन मैच जीते वाला है, जीतने वाला है। तो फिलहाल ज़रूर कमेंट्स करके बताएं। और Telegram ज्वाइन के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फाइनल टीम में फाइनल अपडेट वहीं पर आपको मिलता रहता है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।